नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Nidhi, आप सबका welcome करती हूं Nidhi kitchen lifestyle channel पे। दोस्तों, लंबे घने काले बाल किसे नहीं पसंद है? सबकी इच्छा होती है कि उनके बाल घने हों, काले हों, खूबसूरत हों। तो दोस्तों, आज जो मैं आपके साथ रेमेडी शेयर कर रही हूँ ना, इसे किसी भी एज वाले लोग लगा सकते हैं। अगर आपकी उम्र दस साल है या आपकी उम्र अस्सी साल है तो भी आप इसे लगा सकते हैं। आपके बालों को जड़ से मजबूत बनाएगा, आपके बालों को घना बनाएगा और आपके बालों को काला बनाएगा। अगर आपको सफ़ेद बालों की प्रॉब्लम नहीं है तो भी आप इसे इस्तेमाल करें, बहुत अच्छा रिजल्ट। कम उम्र में जो सफ़ेद हो जाते हैं ना बाल, उससे भी ये रोकता है। तो चलिए देख लेते हैं इस रेमेडी को बनाना कैसे है। उससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर चैनल पे पहली बार विजिट किए हैं तो प्लीज़ एंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। पास ही दिखेगा एक छोटा सा बेल बटन, उसे दबाना ना भूलिएगा। तो दोस्तों, इस रेमेडी को बनाने के लिए हमें चाहिए नींबू। जी हाँ दोस्तों, नींबू का रस हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा होता है, हमारे स्कल से ड्राइनेस को हटाता है और साथ ही साथ बालों को मजबूत करता है। जो भी फंगल की प्रॉब्लम है उन सबको ये दूर करता है। तो आपको यहाँ पे हाफ नींबू का रस ले लेना है। अगर नींबू में रस कम है तो आपको एक लेमन का जूस लेना है। नेक्स्ट मैं यहाँ पे ऐड करूँगी एक चम्मच इतना नारियल का तेल। नारियल का तेल हमारे बालों को पोषण देता है, साथ ही साथ सफ़ेद होने से भी ये बचाता है। दोस्तों, ये नारियल का तेल बालों को लंबा घना बनाता है। तो एक चम्मच इतना नारियल का तेल ले लेना है। नेक्स्ट मैं यहाँ पे डालने वाली हूँ एक चम्मच इतना नीम पाउडर। ईज़िली आपको मिल जाएगा ये नीम पाउडर, या तो आप घर पे भी नीम के पत्तियों को ड्राई करके उसे पाउडर बना के यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही आसान है। तो दोस्तों, यहाँ पे मैं एक चम्मच इतना नीम पाउडर लूँगी। नीम पाउडर हमारे बालों को जड़ से मजबूत बनाता है और काला बनाने में भी हेल्प करता है। तो दोस्तों, यहाँ पे मैं ऐड करने वाली हूँ हाफ स्पून इतना फेनुग्रीक सीड पाउडर, यानी कि मेथी दाना पाउडर। आप ईज़िली इसे घर में ग्राइंड करके पाउडर बना सकते हैं। हमारे बालों को जड़ से मजबूत बनाता है, बालों को घना बनाता है। अब यहाँ पे मैं डालने वाली हूँ एक चम्मच इतना कत्था पाउडर। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे मैं ब्लैक कत्था पाउडर ऐड कर रही हूँ। आपको अगर ब्राउन कत्था मिलता है पान के शॉप से तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं या इन्हें स्किप भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इन सबको अच्छी तरह से आपको मिक्स कर देना है और एक हमारा यहाँ पे मिश्रण बनके रेडी हो जाएगा। आप चाहे तो यूं भी लगा सकते हैं, नहीं तो आप इसमें एक चम्मच इतना अपना फेवरेट शैम्पू जो रेगुलर इस्तेमाल करते हैं वो यहाँ पे ऐड कर दें। इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर दें और दोस्तों ये रेमेडी बनके रेडी हो गई है। मैं आपको बता दूं कि ये आप अपने बच्चों को भी लगा सकते हैं, कोई भी नुकसान नहीं पहुंचने वाला है। और काला कत्था अगर नहीं मिलता है तो ब्राउन कत्था भी ले सकते हैं या उसे स्किप भी कर सकते हैं। तो ये देखिए, ये बिल्कुल इस तरह से बनके रेडी हो जाएगा। बस इसे सिंपल अपने बालों के ऊपर आपको लगा लेना है, दस मिनट के लिए रहने देना है। दस मिनट के बाद आपको वॉश कर लेना है। अगर बहुत ज़्यादा सफ़ेद बाल है तो हफ्ते में दो से तीन बार ज़रूर लगाइएगा।
आप चाहें तो आप हेयर डाई ब्रश से लगाएं या अपने हाथों से भी इसे ईजिली लगा सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, होप आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। Thank you, have a nice day.